दोस्तों, साउथ Africa की धमाकेदार जीत से वर्ल्ड कप 2024 की पॉइंट्स टेबल में मचा है हाहाकार। टीम इंडिया को मिली है सबसे बड़ी खुशखबरी तो वहीं पाकिस्तान से लेकर ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड को लगाए 440 का झटका। जी हाँ दोस्तों, आज जैसे ही साउथ Africa ने 2014 की वर्ल्ड चैंपियन श्रीलंका को धूल चटाई तो उनकी जीत से न केवल धमाकेदार पॉइंट्स टेबल में हाहाकार मचा, बल्कि टीम इंडिया से लेकर अब वेस्ट इंडीज और साउथ Africa को भी बड़ी खुशखबरी मिली है। तो आखिरकार अब कहां पहुंच गई है टीम इंडिया, क्या है पॉइंट्स टेबल का हाल, कौन सी टीमें अब करने वाली है टॉप चार में क्वालिफाई, किसके कितने हैं अंक, इसकी पूरी डिटेल, टॉप एट का पूरा समीकरण तो हम आपको अपनी इस वीडियो में दिखाएंगे, तो हमारे साथ अंत तक बने रहें। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि कौन सी चार टीमें करने वाली हैं सेमीफाइनल में क्वालिफाई, अपनी कीमती राय नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, इस बार T20 world cup में कुल 20 टीमें हिस्सा ले रही हैं, जिसके चलते एक साथ पॉइंट्स टेबल बनाना तो नामुमकिन ही था। इसीलिए वर्ल्ड कप को पारदर्शी और सभी के समझ में आए ऐसा बनाने के लिए इन सभी टीमों को पांच पांच के चार ग्रुप में बांटा गया, जहां टीम इंडिया और पाकिस्तान ग्रुप ए में है, तो वहीं बाकी टीमें बी, सी और डी ग्रुप में नजर आ रही हैं। T20 world cup का घमासान भी शुरू हो चुका है, जहां एक के बाद एक हमें कई सारे मुकाबले देखने को मिलेंगे। और अब अमेरिका से लेकर नामीबिया, वेस्ट इंडीज से लेकर साउथ Africa जैसी टीमों की धमाकेदार जीत से वर्ल्ड कप 2024 की पॉइंट्स टेबल में तगड़ा उलटफेर भी हमें देखने को मिला है, जहां अभी से प्लेऑफ और सेमीफाइनल का समीकरण साफ तौर पर दिखाई देने लगा है। जी हां दोस्तों, सबसे पहले ग्रुप डी की बात करें तो यहां साउथ Africa और श्रीलंका के बीच खेले गए मैच में साउथ Africa ने बाजी मारी, जिसके चलते साउथ Africa की क्रिकेट टीम पॉइंट्स टेबल में नंबर वन की पोजीशन पर आ गई है। उन्हें जीत के साथ ही दो अंक मिले हैं। वहीं श्रीलंका की क्रिकेट टीम अपने ग्रुप में सबसे नीचे माइनस के रन रेट के साथ पांचवी पोजीशन पर पहुंच गई है, जो उनके लिए किसी बड़े झटके से कम नहीं था। हालांकि दोस्तों, बाकी की तीन टीमों को अभी जीत का खाता खोलना भी बाकी है, क्योंकि अभी वर्ल्ड कप का शुरुआती दौर है और ना ही बांग्लादेश, ना ही नीदरलैंड और ना ही नेपाल ने अब तक अपने कोई भी मैच खेले हैं। लेकिन साउथ Africa ने इस मुकाबले में आसानी से जीत अपने नाम कर टॉप एट की तरफ मजबूती से कदम बढ़ाना शुरू कर दिया और उन्हें रोकना बाकी टीमों के लिए काफी मुश्किल होने वाला है। ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि यदि कोई बड़ा उलटफेर नहीं हुआ तो साउथ Africa आसानी से टॉप एट में क्वालिफाई कर जाएगी। फिर दोस्तों बात करते हैं दूसरे यानी कि ग्रुप सी की, तो यहाँ अंडरडॉग पापुआ न्यू गिनी और दो बार के विश्व चैंपियन वेस्ट इंडीज के बीच कांटे का घमासान हमें देखने को मिला था, जिसमें वेस्ट इंडीज ने पापुआ न्यू गिनी को मसल कर रख दिया और दो अंक कमाने के साथ साथ उन्होंने अपने ग्रुप में टॉप किया है, जहां उनका रन रेट भी प्लस जीरो दशमलव चार एक एक का हो चुका है, जो उनके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी है। तो वहीं इस हार से पापुआ न्यू गिनी को तगड़ा नुकसान हुआ और माइनस जीरो दशमलव चार एक एक के रन रेट से वो अपने ग्रुप में सबसे नीचे चले गए हैं। उनके अलावा तीन टीमें और भी इस ग्रुप में हैं, जहां दूसरी पोजीशन पर न्यूजीलैंड मौजूद है, उन्होंने भी अभी तक अपना कोई मैच नहीं खेला। तो वहीं तीसरी पोजीशन पर मौजूदा अफगानिस्तान और चौथी पोजीशन पर मौजूद युगांडा को भी अभी इस वर्ल्ड कप का अपना पहला मैच खेलना बाकी है। लेकिन वेस्टइंडीज अब टॉप एट में पहुँचने की सबसे मजबूत दावेदार बन चुकी है और उन्हें रोकना बाकियों के लिए काफी मुश्किल होने वाला है। इसके बाद दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हुए ग्रुप बी की बात करते हैं। तो दोस्तों अंडररेटेड टीमें नामीबिया और ओमान के बीच हमें एक सुपर ओवर का रोमांचक घमासान देखने को मिला है, जिसने करोड़ों क्रिकेट प्रेमियों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित किया। हालाँकि अंत में सुपर ओवर में नामीबिया ने बाजी मार ली और सबसे पहले दो अंक अपने ग्रुप में कमाए, जिसके चलते नामीबिया अपने ग्रुप बी में नंबर वन की टीम है, उनके दो अंक हैं। हालाँकि सुपर ओवर के चलते उनके रन रेट में कोई भी इजाफा नहीं हुआ है। दूसरे नंबर पर मौजूद स्कॉटलैंड की क्रिकेट टीम ने अब तक अपना कोई भी मैच नहीं खेला है, तो वहीं नामीबिया से हारकर अब ओमान की क्रिकेट टीम तीसरी पोजीशन पर आ चुकी है। हालाँकि उनके लिए अच्छी बात यह है कि उनका रन रेट माइनस में नहीं गया, यानी कि वो अभी भी यहां से तगड़ी वापसी कर सकते हैं। उनके अलावा इस ग्रुप में इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया जैसी दो खूंखार और विश्व चैंपियन टीमें भरी हुई हैं और वो तो अच्छी बात है कि इन दोनों टीमों ने अब तक अपना एक भी मैच नहीं खेला है। लेकिन जहां तक ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड ने यदि अपनी जीत का खाता खोलना शुरू किया तो जहां तक अंदाजा लगाया जा रहा है यही दोनों टीमें टॉप एट में आगे क्वालिफाई करेंगी। हालाँकि नामीबिया जरूर कोई तगड़ा पलटवार कर सकती है। और फिर दोस्तों अंत में आती है बारी सबसे महत्वपूर्ण ग्रुप ए की, जिसमें इंडिया और पाकिस्तान जैसी दो जानी दुश्मन टीमें मौजूद हैं। तो इस ग्रुप की बात करें तो अब तक इस ग्रुप में केवल एक match United State of America और कनाडा के बीच हुआ है, जो पहली बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हिस्सा ले रहे हैं। इस मैच में अमेरिका ने कनाडा की क्रिकेट टीम को किसी मच्छर की तरह मसल कर रख दिया और एक साथ दो अंक कमाने के साथ साथ अमेरिका का रन रेट भी अब प्लस एक दशमलव चार पांच एक का हो चुका है, जो काफी ज्यादा अच्छा माना जा रहा है। यानी कि अमेरिका ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की धमाकेदार शुरुआत की है, इसमें तो कोई शक नहीं है। हालाँकि दोस्तों इस पॉइंट्स टेबल में टीम इंडिया दूसरे पायदान पर मौजूद है, जिन्होंने अब तक अपना कोई भी मैच नहीं खेला है। भारतीय टीम को अपना टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का पहला मुकाबला पांच जून को ireland के खिलाफ खेलना है, जिसमें टीम इंडिया जीत का खाता खोलकर नंबर वन की पोजीशन अपने नाम कर सकती है। तो वहीं दोस्तों पॉइंट्स टेबल में हमारी चहेती पाकिस्तान नंबर तीन के पायदान पर मौजूद है, जिन्हें भी अब अपना पहला मैच खेलना है। तो वहीं चौथी पोजीशन पर मौजूद ireland टीम इंडिया से दो दो हाथ करने के लिए तैयार है। और दोस्तों पॉइंट्स टेबल का समीकरण ये कहता है, आपको बता दें कि इन चारों ग्रुप में से टॉप टू टीमें जो सबसे ज्यादा मैच अपने अपने ग्रुप में जीतेंगे और नंबर वन और नंबर दो पर कब्जा जमाएंगी, वो टॉप एट के लिए क्वालिफाई करेंगी और फिर टॉप एट टीमों को दो ग्रुप में बांटा जाएगा। और दोबारा से यही नियम टॉप एट में अपनाया जाएगा, जहां अपने अपने ग्रुप में टॉप टू टीमें सेमीफाइनल में क्वालिफाई करेंगी। और अब तक के मौजूदा हालात को देखते हुए यह कहना गलत नहीं होगा कि टीम इंडिया न केवल सेमीफाइनल और फाइनल बल्कि वर्ल्ड कप की चैंपियन बनने की सबसे मजबूत दावेदार नजर आ रही है। हालाँकि इंपॉर्टेंट मैचेस में चोक करने की टीम इंडिया की आदत हमें बुरा फंसा सकती है, लेकिन उम्मीद तो यही है कि भारतीय टीम टी ट्वेंटी वर्ल्ड cup की ट्रॉफी घर लेकर आए।
तो दोस्तों, अब आपको क्या लगता है कौन बनेगा इस बार T20 world cup का चैंपियन? आप किसे सपोर्ट कर रहे हैं? अपनी कीमती राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। दोस्तों, साउथ Africa की शानदार गेंदबाजी के आगे नतमस्तक हुआ श्रीलंका का खेमा। जी हां दोस्तों, आज साउथ Africa और श्रीलंका के बीच खेले गए वर्ल्ड कप के रोमांचक मैच में साउथ Africa की टीम को शानदार जीत मिली है। इस मैच में साउथ Africa के गेंदबाजों ने अपनी रफ्तार से मैदान पर ऐसा कहर ढा दिया जिसके सामने श्रीलंका की टीम ताश के पत्तों की तरह ढेर हो गई। तो आखिरकार कैसे साउथ Africa की टीम ने आज शानदार गेंदबाजी और बल्लेबाजी के जरिए श्रीलंका को टीम को बुरी तरीके से हराया है, ये तो आपको बताएँगे ही। साथ में इस रोमांचक मैच की रोंगटे खड़े कर देने वाली हाईलाइट का वीडियो भी हम आपको दिखाने वाले हैं। तो जानने के लिए इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है साउथ Africa की टीम की जीत के असली हीरो कौन रहे हैं? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, साउथ Africa और श्रीलंका के बीच वर्ल्ड कप का रोमांचक मैच आज खेला गया, जहां पर इस मैच में न्यूयॉर्क के मैदान पर साउथ Africa की टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए जीत हासिल की है। इस मैच में श्रीलंका की टीम के कप्तान हसरंगा ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, जो बिल्कुल गलत साबित हुआ और गेंदबाजी करने के लिए साउथ Africa की टीम को आमंत्रित किया, जहां पर इस मैच में श्रीलंका की टीम की तरफ से ओपनिंग करने के लिए निशंका और कुशल मेंडिस मैदान पर आए, जहां पर दोनों ने मिलकर तेरह रन की साझेदारी की। लेकिन इस बीच चौथे ओवर में वर्तमान को आठ गेंद पर तीन रन बनाने के बाद हेनरिक क्लासेन ने हाथों कैच आउट कराया। इसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए कमांडो मेंडिस आए। इस बीच दोनों ने मिलकर थोड़ी देर तक टीम को संभाल लिया, लेकिन पावर प्ले के अंदर 24 रन एक विकेट के नुकसान पर श्रीलंका की टीम ने बनाए। लेकिन इस बीच आठ ओवर में कमांडो मेंडिस ने एनरिक नॉर्किया के सामने 15 गेंद पर एक चौके की मदद से 11 रन बनाकर हेनरिक्स के हाथों विकेट दे दिया। इसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए कप्तान हसरंगा आए, लेकिन उन्होंने भी अपना विकेट नौ ओवर में केशव महाराज के सामने दो गेंद पर बिना खाता खोले विकेट कीपर के हाथों में दे दिया। ऐसे में अब बल्लेबाजी करने स्वामी विक्रम आए, जो पहले ही गेंद पर गोल्डन डक के रूप में केशव महाराज के सामने क्लीन बोल्ड हो गए। ऐसे में अब बल्लेबाजी करने के लिए असलंका आए तो दूसरी तरफ से कुशल मेंडिस 10 ओवर के अंदर 30 गेंद पर एक चौके की मदद से 19 रन बनाकर एनरिक नॉर्किया के सामने स्टब्स के हाथों कैच आउट होकर अपना विकेट दे दिया। ऐसे में अब बल्लेबाजी करने के लिए एंजेलो मैथ्यूज आए तो दूसरी तरफ से असलंका भी 12 ओवर में एनरिक नॉर्किया के सामने 9 गेंद पर 6 रन बनाकर हेनरिक्स के हाथों अपना विकेट दे बैठे। इसके बाद बल्लेबाजी करने सनका आए, जिन्होंने आज कुछ खास कमाल नहीं किया और 10 गेंद पर एक छक्के की मदद से 9 रन बनाकर रबाडा की गेंद पर 15 ओवर में क्लीन बोल्ड होकर अपना विकेट दे दिया। और अब बल्लेबाजी करने महेश आए तो दूसरी तरफ से एंजेलो मैथ्यूज ने 16 गेंद पर दो छक्के की मदद से 16 रन बनाकर एनरिक नॉर्किया के सामने बर्टमैन के हाथों 16 ओवर में कैच आउट होकर अपना विकेट दे दिया। और अब बल्लेबाजी करने पथिराना आए, जो चार गेंद पर बिना खाता खोले रबाडा के सामने मार्करम के हाथों 18 ओवर में कैच आउट होकर अपना विकेट दे बैठे। और अब बल्लेबाजी करने अंतिम बल्लेबाज नुमान तुषारा आए, जो चार गेंद पर बिना खाता खोले अंतिम ओवर में रन आउट हो गए। तो दूसरी तरफ से महेश ने 16 गेंद पर एक चौके की मदद से सात रन की नाबाद पारी खेली, जिसके चलते श्रीलंका की टीम 19.1 ओवर में 77 रन पर ऑल आउट हो गई। इस बीच एनरिक नॉर्किया ने सर्वाधिक चार विकेट लिए तो वहीं केशव महाराज और रबाड़ा को दो दो विकेट मिले तो वहीं अठहत्तर रन के लक्ष्य का पीछा करने जैसे ही साउथ Africa की टीम मैदान पर आई तो साउथ Africa की टीम की तरफ़ से ओपनिंग करने क्विंटन डिकॉक और हेनरिक्स की सलामी जोड़ी मैदान पर उतरी और इस बीच दूसरे ओवर में 10 रन की सलामी साझेदारी को तोड़ दिया और हेनरिक्स को दो गेंद पर एक चौके की मदद से चार रन बनाकर कमांडो मेंडिस के हाथ में कैच आउट कराया और अब बल्लेबाजी करने कप्तान एडन मार्क्रम आए, जो चौदह गेंद पर एक छक्के की मदद से बारह रन बनाने के बाद पाँच ओवर में शंका की गेंद पर कमांडो मेंडिस के हाथों कैच आउट हो गए। और अब बल्लेबाजी करने ट्रिस्टन स्टब्स आए, जिन्होंने अब क्विंटन डिकॉक के साथ शानदार बल्लेबाजी की और इसी के साथ पाँच ओवर की समाप्ति तक Africa की टीम ने तेईस रन दो विकेट के नुकसान पर बनाए और इसी तरीके की बेहतरीन बल्लेबाजी के चलते साउथ Africa की टीम ने श्रीलंका की टीम के खिलाफ शानदार तरीके से जीत हासिल कर ली।